नमस्कार दोस्तो आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पर तो दोस्तो आज हम बात करेंगे 69,000 सिच्छक बर्ती लेटेस्ट अब्डेट तो दोस्तो आज आज आपकी तारीक हो चुकी 28 नॉम्मर 2019 के बड़ी अब्डेट्स देखने वाले और बात करेंगे सीध दोस्तो इस पर भी discussion होगा कि आज जो आपकी सुनवाई होगी वो दोपहर लंच के बाद ही होगा अप्टा लंच ठीक है पहली बड़ी अपडेट उसके बाद दोस्तो बात करेंगे पहले पूरी कोट अपडेट देखें जी आज दोस्तो कल सभी वच्चों ने कोट अपड इसके बाद हम बात करेंगे यह पहले से प्लान था ह्क टाफ मुद्दे पर कोई पच्छ बात नहीं करेगा जिए दोस्तों आपने 69 एजा में सिच्छ बर्ती में चाय सिंगल बेंच में देखा ओ रचाओ जो ज कि उसमें कटाप मुद्धे पर बात ही क्या की जाएं ठीक है सिंपल सी बात है दोस्तों कि अगर आपको कुछ उस्वान लिखा ही नहीं तो बात क्या होगी या दोस्तों अगर हम कभी-कभी आपसे पूछे कुछ बच्चे होते हैं जो हिंदी इंगलिस में बनाक लिख के आते पीपर में जबकि उनका नाम भी नहीं पता होता है कि हम किसके बारे हम लिख रहे हैं तो दोस्तों वह एक कला होती है तकनीक होती है ठीक है न कैसे अपने टीम को जिताना है उसके बाद दोस्तों कल की सुनवाई के बात किसकी टीम मजबूत इस पर भी डिसकसन होगा तो से अपील करने के बावजूद आज भी कोर्ट में कोई सीनियर वकील मौजूद नहीं रहा जिसका गंबीर खाम्याजा हमें भुगतना पड़ा आज स्वयम इर्शासर ने नियमा वली में बीएड के सामिल होने करने के संसोधन मुद्दे बीएड एज ट्रेनी टीचर पर कह द उपेंद्र मिस्रा जी को टोका गया कि बीएड मैटर पर नहीं कटाप पर अपनी आर्ग्यूमेंट रखें देखें दोस्तों अमने फिर से बोला कि कोई भी पच्छ कटाप मुद्दे पर बात नहीं करेगा चाह 60% टीम रही हो चाह 40-45 फिर दोस्तों क्या होता है इसी समय यदि कोई सीनियर भी ऑबजेक्शन करता तो दोस्तों सम्भूता है वो इस पर आगिन नहीं बोल पाते जी यहां दोस्तों आपने देखा हो न टीवी में पिच्छरों में कैसे ऑबजेक्शन किये जाते हैं उसके बाद दोस्तों लेकिन लापरवाई का नतीजा यह हुआ क उपेंद्र मिस्तरा जी अपने मकसद में काम्याप हो गए बहुती अधिक लीगल टर्म में न जाकर इस बात को आप इस तरह समझे कि उपेंद्र मिस्तरा जी ने यह कहा कि चूकि सरकार का समिशन है कि संख्या बढ़ने के कारट कटाप अधिक लगाया गया जी यहां दोस् सिंगल बेंच के ओडर में जश्टिस चवान ने जो बेट के लिए टिपड़ी की उसके संदर में अपने आर्गुमेंट में कहा है कि जिस बेट के कैंडिडेट के कारट संख्या बढ़ रही है क्या उसे ततकाली नियमा वली कनसार सहायक अध्यापक पत के लिए उचित तर दूसर है आज मिस्रा जी का में अर्गुमेंट यह रहा कि बिजट की संख्या के कारट ही कटाफ अधिक लगाई कई तो उसकी वैदेता के संदर्म में 60-65 कटाफ सच्टेन नहीं कर सकते हैं फिर दो तो सीनियर वकील के अबाव में आज केस में आगे चल रहे है सभी 97 में सम सम फिर आपको बता रहे है कि आपके सिच्छा मित्र पच रहे हैं दोस्तों यह तो यह कहेंगे कि यह इनके पास अंतिम मौका है और आने वाले समय में इनको मौका नहीं दिया जाएगा क्योंकि यह सुप्रियम को ओडर था कि दो सिच्छक बढ़ती में ही इने मौका दिया समझे रहे हैं सुप्रियम कोड ने निकाला ना होता तो नौकरी ना आती है वाली जो नत्तर आजार इसनी बड़ी सिच्छक बढ़ती चल रही है तो इनकी भी दोस्तों पहले से प्लान था कि हमें इसी मुद्दे पर बात करेंगे और इसमें कुछ नहीं बात नहीं है तो कि भाई वो भी अपडेट्स पाती रहें और चैनल पर नहीं हो तो चैनल को आपको सब्सक्राइब जिरूर कर लीजेगा जिससे आने वाली हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले ठीक है तो हम बात कर रहे थे दोस्तों इस समय कि जो आपकी 60% टीम थी तो बीड अगर ना आता तो इसनी बड़ी संक्या ही ना होती पहली बात यह बात आप समझ रहें तो फिर बीड के दोस्तों वजूद पर सवाल उड़ जाता कि कैसे कि यह लीगल तरीके से अंदर आये कि उनको जबर जस्ति अंदर लाए गया है कि क्या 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 गया तो दोस्तों यहाँ पर देखिए एक बात तो साब है कि हम बीड बाहर नहीं होगा पहली बात ठीके इसको लेकर परशार नहीं होना किसी को लेकिन दोस्तों यह बात गुमा फिराकर आती है कटाप के मुद्दे पर ठीके न वो तो दोस्तों खाली दिखावा है कि बीड के म पूरे अपडेट से जरूर देखेगा शुरूज लेकर अंतर तक क्योंकि दोस्तों आप लोग काफ़ी अन्दाज लग जागा कि क्या फैतला आ सकता है अब दोस्तों जो बच्चे मैद के जैसे अगर आप मैद बहुत अठी आती है तो मैद के कोई भी सवाल आप देखेंगे तो आप उसको अन्दाइज करके बता सकते हैं इसका उत्तर क्या आएगा तो जो बच्चे सिंपल थी बाते दोस्तों कि आप देख रहे होंगे जो भी लीगल टर्म पर बात की जाएगी जो भी एविडेंस दिए जाएगी उसी क्यादार पर कोट फैतला लेती है लेकिन दोस्तों अभी इसको डिसाइड अभी नहीं कह सकते कि क्या फैतला होगा क्योंकि अभी 40-45 ट टेक अप हो जाता दोस्तों शुरुआत होती सुनवाई तो मतलब दोस्तों एक अच्छा समय मिलता मतलब 2-5 गंटे के समय होता तो दोस्तों काफी कुछ सुना जा सकता लेकिन हम देख रहोंगे तीन बज़े के बाद यह के सुरू होता है तो सुनवाई ज्यादा लंभी हो स्टाइब को चोड़कर सरकार की पावर को ज्यादा फोकस किया विज्यपत योज्वीं दम्लतर वी वे समझ रहेते कि की अछे बहुत ही बड़ा मतलब आ आर्गुमेंट का दोस्तो इसका बहुत बड़ा मतलब है यह दोस्तों आप समझ में आ चाहां से कहां चलता है लाश्ट में आप समझ में आता है कि पूरी स्टोरी है ग्या तो दोस्तों जब यह केस का फाइनल आने लगे तब आप समझ जाएंगे अच्छा यह बात थी इसको गुमा गुमा कर रहसक आ गया तो दोस्तों यह सब पूरा मामला चल रहा है और देखे सिंपल थी बात है जो बच्चे कुछ बच्चे ऐसे भी है लेकिन आपको नहीं आते दोस्तों फिर हम नहीं कैसकते कि आप लीगल है क्योंकि आपका इलाबात जो बेंच का फैसला है तो वहाँ पर जीरो कटाफ को लेकर बात के गई अगर एक बात सोची कि जीरो कटाफ हो जा गई कि यार उसमें विग्यप्ति में कुछ लिखाई नहीं तो खटा आपको सुनी क्यों ना करती आ जाए तो अगर ऐसा हो जाएगा तो फिर तो ज्यादा दिक्कत होगी लेकिन फिर सिच्छा मित्रों के तो समली जेकरे से होली दिवाली सब कुछ एक साथ होगी मतलब कु तो दस नमर यहां जो वालिस प्लस 26 होगा दोस्तों जो कि 68 नमर तक बनेगा अब 68 नमर अगर आप इस जनरल केंडिटेट है तो फिर आपके लिए मुस्किलात पैदा होंगी जब 40-45 कटाफ लग जाएगी अगर 60-60 कटाफ लगती तो आप नौकरी पा जाएंगे तो confusion काफ कह दो सकते हैं प्लकि रोचिए प्रेंगे अरुन है काम कर सकते हें आप लिंक लर्म लिक करें दिदेंगे तो सब्सक्राइब करते हैँ तो चली दोस्तों फिर लेंगे थोड़ी देर बात कि लिए इस्टे कनेक्टेट और दोस्तों जैते लाइप पूट अप्डेट का सेजन सुरूगा हम आपको अप्डेट करना शुरू कर देंगे फिलाल वेट करिए और सिच्छा मित्र वर्सिस बीएट देखते हैं आज क्या होता है फिर मिलते हैं इस्टे कनेक्टेट